हेलो दोस्तों, welcome to my channel Srishti education house. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ प्रमुख खेलों में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या। तो दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं तो हम लोगों को बहुत कन्फ्यूजन होता है कि किसमें कितने खिलाड़ी हैं। तो उसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हम लोग इसे ट्रिक से पढ़ेंगे ताकि हम लोगों को लाइफ टाइम के लिए याद रह जाए। देखिए दोस्तों, इसमें जो कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन होता है, जिसे मैं तीन भाग में डिवाइड कर दिया हूँ। बेसबॉल, खो खो एक भाग हो गया ये, इसे यहाँ पे एक भाग लिख सकते हैं। वाटर पोलो, कबड्डी, नेटबॉल, इसे दूसरा भाग में हम लोग डिवाइड कर लेते हैं। और तीसरा में पोलो, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल, इसे तीसरा भाग में हम लोग डिवाइड कर लेते हैं। दोस्तों देखिए, बेसबॉल और खो खो ये दोनों में नौ नौ खिलाड़ी होते हैं, लेकिन हम लोगों को एग्ज़ाम में ऐसे पढ़ लीजिएगा तो याद रह जाएगा, लेकिन एग्ज़ाम में कभी-कभी कंफ्यूज हो जाता है। तो इसके लिए हम लोग एक ट्रिक याद करेंगे जिससे आप लोगों को कभी भी एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन मिस नहीं होगा। तो देखिए, बेसबॉल और खो खो, इसका ट्रिक है वेस्ट खाना। बेस्ट खाना, इसे याद रखना है। तो बेस हो गया बेसबॉल और खाना, खाना से खो खो हो गया। कहने का मतलब है बेस्ट खाना मतलब बहुत अच्छा खाना। तो अच्छा खाना से याद रहेगा कि नहीं बेस्ट खाना है, खाना बेस्ट होता है। तो इस कंडीशन में हम लोग को याद रह जाएगा बेस्ट, बेस्ट खाना तो बेसबॉल और खाना से खो खो। उसी प्रकार दूसरा में हम लोग आते हैं वाटर पोलो, कबड्डी और नेटबॉल। ये तो ये तीनों में भी खिलाड़ियों की संख्या सेम होती है, ये तीनों में खिलाड़ियों की संख्या सात सात होती है। तो आइए इसको भी हम लोग ट्रिक से देखते हैं। तो इसका ट्रिक है वाटर पिया कबड्डी खेला नेट में जाकर फंस गया। ये जो मैं एक वाक्य लिखाया उसी को आप लोगों को याद करना है, तो ये हमेशा के लिए याद रह जाएगा। वाटर पिया कबड्डी खेला नेट में जाकर फंस गया। वाटर पोलो हो गया, वाटर पिया से कबड्डी खेला कबड्डी हो गया, नेट में जाकर फंस गया। तो ये नेट है तो नेट से नेट बॉल हो जाएगा। तो इससे हम लोगों को ये तीनों याद हो जाएगा।
अब तीसरा और आखिरी जो कन्फ्यूजन का क्वेश्चन रहता है उसे हम लोग देखेंगे। तो ये देखें, इसका क्या है, पोलो, बास्केटबॉल और वॉलीबॉल। इसका बहुत सिंपल है, इसका ट्रिक हो जाएगा पो बा बो, पो बाओ याद कर लेंगे हम लोग। पो से पोलो, बा से बास्केटबॉल और बा से वॉलीबॉल। इसमें थोड़ा सा ध्यान देना है कि बेसबॉल और वाटर पोलो, बेसबॉल ये पहला और दूसरा में खिलाड़ियों की संख्या सेम थी, लेकिन इसमें चेंजिंग है। इसमें क्या चेंजिंग है कि पोलो में चार है तो बास्केटबॉल में एक एक की वृद्धि कर देना है, और उसके बाद बास्केटबॉल के बाद वॉलीबॉल में एक की वृद्धि कर देना है। तो पोलो में हो जाएगा चार तो बास्केटबॉल में पाँच हो जाएगा, और बास्केटबॉल में पाँच तो वॉलीबॉल में छः हो जाएगा। तो उस तरह पोलो में चार, बास्केटबॉल में पाँच और वॉलीबॉल में छः। तो ये तीनों जो कन्फ्यूजन वाला जोन था उसे हम लोग देख लिए हैं। अब आगे जा जो क्वेश्चन है उसे हम लोग बिना ट्रिक के माध्यम से बहुत ही आसानी से याद कर लेंगे। तो दोस्तों अब हम लोग rugby football, table tennis, gymnastic, hockey, cricket ये सब के बारे में देखेंगे। ये सब आप लोगों को याद डेफिनेटली हो जाएगा बिना ट्रिक से। देखिए दोस्तों, रग्बी फुटबॉल, रग्बी फुटबॉल में ये याद रखना है आप लोगों को कि सबसे ज़्यादा अगर खिलाड़ियों की संख्या एक पक्ष में है तो वो रग्बी फुटबॉल में है। तो सबसे ज़्यादा रग्बी फुटबॉल में है तो सबसे ज़्यादा कितना है ये भी याद रखना है, तो पंद्रह। तो ये तो याद हो गया कि सबसे ज़्यादा रग्बी फुटबॉल में है पंद्रह, तो ये आप लोगों को याद करने की ज़रूरत नहीं है कि सबसे ज़्यादा वाला रग्बी फुटबॉल है, तो ये ये याद हो गया। अब टेनिस एवं टेबल टेनिस है, तो टेनिस जानते हैं कि हम हमारे देश का star tennis player Sania Mirza खेलती है टेनिस, तो ये चीज़ तो हम लोग को पहले ही से पता है, मैच उच देखते हैं। तो टेनिस एवं टेबल टेनिस दोनों में एक या दो प्लेयर खेल सकते हैं, एक एक मिनिमम खेलते हैं और दो दो हाईएस्ट खेलते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा ज़्यादा खिलाड़ी नहीं खेल पाते हैं क्योंकि इसका कोर्ट है जो काफ़ी छोटा होता है, तो एक या दो खिलाड़ी इसमें भाग लेते हैं। अब रही बात देखिए, एक है जिम्नास्टिक। जिम्नास्टिक में आठ और ये तो, और उसके बाद हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट, इसमें ग्यारह।
तो आपको सिर्फ इसे याद करना है दोस्तों। जिम्नास्टिक में आठ, इसका कोई ट्रिक नहीं है, और एक का क्या ट्रिक बनाइएगा, तो जिम्नास्टिक में आठ इसे याद कर लेना है। और बाकी हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट ये तो हम सभी लोग को बचपन से ही याद रहता है। हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है, इसमें ग्यारह कौन नहीं जानता है। फुटबॉल और क्रिकेट, क्रिकेट तो हम लोग फुटबॉल और क्रिकेट हमेशा से खेलते ही आए हैं, तो ये दोनों को तो हम लोग को बहुत पहले से याद है। तो हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट ग्यारह, ये हमें नहीं लगता कि किसी को याद कराने की ज़रूरत है, ये सभी लोगों को याद होता है। तो दोस्तों आइए हम लोग एक बार इस ट्रिक को फिर से रिकॉल कर लेते हैं। ये तीन जोन में मैं जिसे डिवाइड किया था उसे फिर से रिकॉल कर लेते हैं। तो बेसबॉल और खो खो के लिए बेस्ट खाना, वाटर पोलो कबड्डी नेट बॉल के लिए वाटर पिया, कबड्डी खेला नेट में जाकर फंस गया। अब पोलो बास्केटबॉल और वॉलीबॉल के लिए पो बाबो, पोलो में चार, एक एक की वृद्धि कर देना है, बास्केटबॉल में पाँच और वॉलीबॉल में छः। रग्बी फुटबॉल में सबसे अधिक खिलाड़ियों की संख्या होती है, ये बताया है, ये याद रह जाएगा। टेनिस हमारे स्टार प्लेयर सानिया मिर्ज़ा का खेल है, इसमें एक या दो, ये याद रख लीजिएगा, मिनिमम एक, हाईएस्ट दो। जिम्नास्टिक में आठ, इसे याद कर लीजिएगा, और इसे याद करने की ज़रूरत नहीं, ये सभी को याद रहता है। तो दोस्तों कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताइएगा। और वीडियो में बहुत कम व्यूज आ रहे हैं, इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।